रामनगर में वन विभाग ने एक कार से बरामद की हजारों रुपए कीमत की सागौन की लकड़ी, तस्कर हुए फरार। देर रात रामनगर में रामनगर वन विभाग और वन निगम के कर्मचारियों ने संयुक्त रूप से वन निगम की लॉट में काटी गई सागौन की लकड़ी चोरी कर ले जाने के मामले में एक वैगनआर कार को दबोचते हुए कार के अंदर से चोरी कर ले जा रहे तीन सागौन की लकड़ी के गिल्टे बरामद किए हैं। हालाँकि इस दौरान लकड़ी तस्कर अंधेरे का फायदा उठाकर मौके से फरार हो गए। घटना के बारे में जानकारी देते हुए कोसी रेंज के रेंज अधिकारी शेखर तिवारी ने बताया कि रामनगर के ग्राम टेढ़ा के पास वन निगम की ओर से जंगल में सागौन की लकड़ी का कटान किया जा रहा है और कल रात कुछ तस्कर निगम की ओर से काटी गई उक्त लकड़ी के लॉट में से सागौन की लकड़ी के तीन गिल्टे चोरी कर ले जा रहे थे, जिन्हें बैलगढ़ के पास वन कर्मचारियों की ओर से पकड़ लिया गया। उन्होंने बताया कि तस्कर मौके से फरार हो गए और विभाग की ओर से उक्त कार और लकड़ी को कब्जे में लेकर अज्ञात तस्करों के खिलाफ वन अपराध दर्ज कर उनकी तलाश की जा रही है। उन्होंने बताया कि बरामद लकड़ी की कीमत करीब पचास हजार रुपये है।
कल रात रामनगर वन विभाग को जो है वन निगम के कर्मचारी संयुक्त गश्त पर थे। तो हमारी एक लॉट कटती थी है बेलगढ़ के समीप, जहाँ पर उक्त गाड़ी को देखा गया, जिसमें दो तीन लोग जो है इस गाड़ी पर थे जो अंधेरे का फ़ायदा उठाकर भाग गए। इसकी अनुमानित कीमत करीब पचास हज़ार रुपये है। अपराधियों की खोजबीन हमारे द्वारा जो है की जा रही है।